गुड मॉनिंग एवरिवान और आज मैं आ गया हूं पाम की वेस्ट विंग पहले साइड की मैं ओल्रेडी वीडियो डाल चुका हूं नॉर्थ विंग की और यह इसकी वेस्ट विंग है तो वेस्ट विंग में अभी ज्यादा डेवलप तो नहीं हुआ है लेकिन बहुत सारी होटल सा गई है और यह सारी चीजे जो देख रहे हो ना यह सब पानी के अंदर ही बनाया है इन्होंने तो बड़ा एक खुबसूरत तरीके से बनाया है तो हम सुरू करते हैं यहीं से जो फस्ट होटल है इन्होंने एक्दम किले के टाइप बनाई है और पास में राफाल सो होटल सब कुछ इन लोगोंने क्रियेट कर दिया और पाम की एक खासियत है कि रोड के साइड में आपको रनिंग के लिए जोगिंग के लिए वे इन्होंने बना के दिया है जो बड़ा ही प्यारा है और पूरे वे पे इन्होंने वूड़न फ्लोर डाला है तो जब आप दो चलेंगे साथ में गूमते हुए जगे जगे से अच्छे एच्छे व्यू केप्चर करते हुए अगर देखा जाये तो मतलब यहां पर पड़ा सुकून सा मिलता है एक साइड आपको मतलब सामने पानी के आवाज आ रही है आपके सामने ओशियन है सब उंदर लगा हुआ है और पीछे के साइड हर होटल का एक अपना बीच है तो मतलब पे दोनों साइड पानी और बीच में होटल गार्डन जो भी इन्होंने लगया हुआ है और इन होटल के पीछे बहुत सारे विला हैं जहां पे लोग रहते हैं और हर विला का अपना भी बीच है और बहुत सारे फ्लेट भी हैं उनको भी बीच मुहाया इन्होंने कराया है तो ओल्मॉस्ट 15-20 किलोमेटर के रेंज में इन्होंने पूरी की पूरी दुनिया बसा दी है जो मतलब पानी के ओपर जमीन इन्होंने क्रियेट करके और बहुत सारी मतलब बिल्डेंग्स, होटल्स, टुरिस्ट सब कुछ और यह मेरे सामने से एक लेमो निकल रही थी तो यह लोग भी यहां पर गूमने आए थे अभी मैं राफल्स ओटल्स के सामने खड़ा हूं और यहां से आगे बढ़ूंगा वेस्ट विंग का पूरा विजिट करने वाला हूं तो जाने के टाइम जगे-जगे रो से मरीना मतलब साफ नजर आता है और मरीना का लास्ट का जो डिस्टेंस है वो मतलब 500 मीटर संतिंग डिस्टेंस है पीच में पानी है और उस साइड पूरा मरीना है लेकिन आपको अगर वापिस आना है तो भी आपको विंग से डारेक्ट उदर नहीं जा सकते आपको वाप से तो बहुत सारे होटल्स आज चुके हैं और जो लास्ट होटल है वो अभी मैं देखने जा रहा हूं वन एंड वन है तो वो भी मतलब दुनिया के सारे इंटरनेशनल ब्रांड की होटल्स आपको पाम में मिल जाएगी और बहुत सारी वाटर एक्टिविटीज भी होती रहत हैं हम लोग पाम के वेस्ट विंग का विजिट करते हुए और यहां पर कुछ रेजिदेंस भी इन्होंने बनाएं सामने के साइड में तो देखने में भी बड़ा प्यारा विव लगता है चाहे सामने हो या पीछे से हो और जब आपका अगर रूम या घर यहां हो तो सुक में और आगे बढ़ते हैं दीरे दीरे चलते हुए मतलब यह विजिट में कार्तरू नहीं कर रहा हूं पैदल विजिट कर रहा हूं तो देखते हैं पैदल विजिट में क्या क्या और आप देख रहे हो ना मतलब होटल के सामने भी बहुत सारी जगें हैं और यह डबलू र पिर उसके बाद में आपकी जोगिंग की जगे हैं और फिर कुछ जगे बाद में समुंदर तो यहां तक की जमीन इन्होंने समुंदर में कवर की है जो एक अपने हाफ में मतलब माइंड ब्लोइंग है कोई सोच भी नहीं सकता कि पानी के अंदर भी ऐसी दुनिया बसा सकते ह तो चले आगे बढ़ते हैं और साथ साथ देखते हुए चलते हैं और मैं भी दीरे दीरे चलते हुए आगे बढ़ रहा हूं तो बने रही है मेरे साथ और फुल वीडियो में आपको वेस्ट विंग पूरा दिखाते हैं आज कि अी में आपको वीड़ preventing आपको वेस्टानी सेस्टानी हैं आपको Tel A क्र दीरे आपको अुल को वीड़िय noisy या क्यूरा दूताज पाधको Kirsty क्यूर को वेस्ताख अभी में एता भी καत 아닌 Even आपको कर दो एक दो को दो को झाया है झाल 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 झाल